Hello and welcome to my channel Smart Study Plus. Friends, BRBU university की पीएचडी की जो सिलेबस है, बहुत सारे छात्र मैसेज के माध्यम से, कमेंट के माध्यम से यह प्रश्न पूछ रहे हैं कि जो सिलेबस है पीएचडी का, जो हम एग्ज़ाम देंगे पीएचडी एंट्रेंस का, पैट का, तो उसका जो सिलेबस है वो क्या होगा। क्योंकि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो वर्तमान में करेंट में सेशन में वो नहीं थे, वो पहले पीएचडी कर पी, पीजी करके आ, कुछ दिन वेट कर चुके हैं या उनका पहले ही पीजी हो चुका है। इसीलिए जो पहले पीजी हो चुका है तो उनको किस कौन सा पुराना सिलेबस तो काम आएगा ही नहीं जो पुराना, क्योंकि नया तो सीबीसीएस सिलेबस हो गया है तो उसके तहत जो एग्ज़ाम ली जाएगी पीएचडी की। तो इसीलिए बता दें फ्रेंड्स कि आप देख सकते हैं यह BRBU university की साइट है और BRBU university की साइट में आप जो है देख लीजिए, ये पूरा साइट है। आपको कैसे आना है तो आपको भी क्या करना है फ्रेंड्स कि आपको करना है क्या, तो आपको बस ये साइट पे आ जाना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे BRBU university यहाँ पे लिखा हुआ B R A B U dot net, यहाँ पे ये करके आपको गूगल पे क्लिक कर देना है, सर्च कर देना है, तो आप इस साइट पे चले आएंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, इस साइट पे चले आएंगे तो इस साइट को आप स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे। आप देख सकते हैं इसका स्क्रॉल करते नीचे आएंगे तो ये जो है ऑफिशियल साइट है और एक नया साइट भी बन गया है। तो यहाँ के लिए नया साइट के लिए आपको यहाँ पे जो है आपको लिंक मिल जाएगा, लेकिन आपको इसकी ज़रूरत नहीं है। आपको करना क्या है कि ये मेनू का टैब है, ये वाला टैब देख लीजिए, ये मेनू का टैब है। इस मेनू के टैब में देख लीजिए, इसमें मेनू का टैब है, इसमें मेन्यू लिखा होगा क्लिक फॉर मेन्यू। तो यहाँ पे देख लीजिए क्लिक फॉर मेन्यू आपको लिखा होगा। तो ये वाला टैब को आपको क्या करना है, यहाँ से स्क्रॉल करते हुए नीचे कर लेना है बस। तो देख लीजिए कि मैं नीचे कर लेता हूँ इसको और ये ऐसे आगे आ जाएगा आप लोगों को भी। तो आपको बस ऐसे ही करना है और आपको नीचे जाना है। देख लीजिए अब नीचे जाएंगे तो आप देख लीजिए कि यहाँ पे भी आपको पोस्ट ग्रेजुएशन आएगा, ग्रेजुएशन आएगा। तो आपको पीजी का जो सिलेबस है वो आपको डाउनलोड करना है। तो ये वाला आपको नहीं करना है फ्रेंड्स, आपको फिर से नीचे आना है। फिर से नीचे आएंगे तो आप देख लीजिए कि कोर्स जो है आपको आ जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको जो है कोर्स का जो ये ऑप्शन मिलेगा। तो नीचे आएंगे तो आप देख लीजिए कोर्सेज यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। तो कोर्सेज है तो इस पे जो है यहाँ नीचे करते हुए देखेंगे तो यहाँ पे आपको, यहाँ पे आपको मिल गया पीजी ग्रेजुएशन। जी हाँ, देखिए कोर्सेज में पीजी ग्रेजुएशन मिल गया यहाँ पे। तो बस इसी पे क्लिक कर देना है। देखिए बस इस पे क्लिक करते ही क्लिक करते ही आपको क्या आ जाएगा, तो यहाँ पे नीचे देख लीजिए पीजी सीबीसीएस सिलेबस आ गया। जी हाँ फ्रेंड्स, पीजी सीबीसीएस सिलेबस जिन छात्रों ने बहुत पुराने से पीजी कर रखे हैं तो उनको यह फ़ायदा मिल रहा है, और जो छात्र करेंट में है उनको तो पहले से ही होगा। एक बार फिर से अगर उनको नहीं है तो आपको ऐसे डाउनलोड कर लेना है और सही जो है इस बार जो पीएचडी का एग्ज़ाम होगा तो यहाँ के सिलेबस को फॉलो करके होता है। तो इसीलिए आप भी क्या करें, कि यह देख ले। तो यहाँ पे आएंगे, फिर उसके बाद इस पर क्लिक करना है आपको, बस इस वाले पे क्लिक करना है। देखिए क्लिक करते ही आपको जो हो जाएगा पूरा जितने भी सब्जेक्ट मैंने बताए थे, देख लीजिए कि मैंने जितने सब्जेक्ट आपको बताए होंगे वीडियो में, जो पुराना वीडियो मैंने डाला था, तो पूरा स्क्रॉल करते हुए नीचे आते हैं तो पूरे सब्जेक्ट आपको देख लीजिए। यहाँ पे 25 सब्जेक्ट है और 26 मैंने बताए थे। जी हाँ फ्रेंड्स, तो एक जो किसका नहीं है, एजुकेशन का जो है वो जो है वो नहीं दिया गया है। तो जो छात्र जो है एजुकेशन से एमएड किए हुए हैं वो अपना एमएड वाला सिलेबस को फॉलो करेंगे। तो देख लीजिए यहाँ पे जो है आपको पूरा जो है सिलेबस है सारे सब्जेक्ट का, जिस भी जिस सब्जेक्ट में पीएचडी पैट जो एग्जामिनेशन है वो कंडक्ट की जाएगी। अब आइए बात कर लेते हैं कि इसे डाउनलोड कैसे करना है। तो देख लीजिए बस सिंपल क्लिक करना है और डाउनलोड हो जाएगा। तो देखिए हम डाउनलोड करते हैं, इंग्लिश का डाउनलोड कर रहे हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, अब देख लीजिए कि डाउनलोड का ऐसे ऑप्शन मिल गया, अब हमको डाउनलोड कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, हमारे सामने ये रहा आपका इंग्लिश का सीबीसीएस सिलेबस जो BRBU यूनिवर्सिटी का अभी मैंने डाउनलोड किया था। अब डाउनलोड का प्रोसेस आपका दूसरा भी हो सकता है, क्लिक होते ही डाउनलोड हो जाएगा और क्लिक करने के बाद एक मैसेज भी आएगा कि आपको डाउनलोड करना है नहीं, तो वो बस आपको डाउनलोड हो जाएगा, उसके लिए चिंता मत कीजिए, आपको डाउनलोड हो जाएगा। तो आपके सामने देख लीजिए कि ऐसा जो है पूरा सिलेबस आपको दिखेगा। आप देख लीजिए ये पूरा ऑफिशियल सिलेबस है फ्रेंड्स, यहाँ पे सिग्नेचर वगैरह सारे हैं डिपार्टमेंट के टीचर सबके। देखिए पूरा मार्किंग वगैरह सारा सिलेबस का जो ये है, तो आप ये डाउनलोड कर सकते हैं। और किन्हीं छात्रों को अगर ये डाउनलोड नहीं हो पा रहा है तो आप क्या करें, टेलीग्राम पे या कमेंट के माध्यम से मैसेज कीजिए, तो मैं उसे टेलीग्राम का लिंक दे दूंगा। आप टेलीग्राम के लिंक पे जा करके आप वहां से भी सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं जिस विषय का आपको डाउनलोड करना है। तो देख लीजिए ये पूरा जो है आपको दिख रहा होगा फ्रेंड्स। देख लीजिए कितने पेज का सिलेबस है, आपको दिखा देता हूँ। देखिए थोड़ा सा लंबा सिलेबस है ये, तो आपको ऐसे ही डाउनलोड करना है, ऐसे ही सारे सब्जेक्ट का सिलेबस डाउनलोड करना है। तो देख लीजिए आपके सामने दिख रहा है फ्रेंड्स कि ये सिलेबस है, उन्नीस पेज के पास आ गए हैं। तो ऐसे ही पूरा जो है आपको सिलेबस मिलेगा, क्योंकि चार सेमेस्टर होते हैं तो इस टाइप से आपको मिलेगा। तो आइए वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा वैसे पूरी सिलेबस के बाद में बात करेंगे तो। अब आइए हम साइट पे चलते हैं फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह हमको जो है ये सारे सब्जेक्ट का जो सिलेबस है वो डाउनलोड कर लेना है। तो मैंने एक तो आपको डाउनलोड करके दिखा दिया। अब किसी का जो जूलॉजी है, उर्दू है, सोशोलॉजी है, संस्कृत है, या पॉलिटिकल साइंस है, या मैथमेटिक्स है, या मैथिली है, होम साइंस है, ज्योग्राफी है, या भोजपुरी है, या बॉटनी है, तो आपको बस सिंपल क्लिक करते हुए देख लीजिए, सिंपल क्लिक करेंगे, मान लीजिए भोजपुरी का करते हैं तो क्लिक करते देख लीजिए कि आ गया यहाँ पे। बस यहाँ पे हमको डाउनलोड का करना है, बस उसका डाउनलोड हो जाएगा। तो सिंपल फ्रेंड्स आपको यही करना है। और जो आपको बता दें, किसी भी तरह की जो पीएचडी से संबंधित आपको क्वेरी होती है BRBU यूनिवर्सिटी से, क्योंकि मैं जो है मैं जो हूँ आपको पूरी क्वेरी को दूर करने के लिए आया हूँ। जी हाँ फ्रेंड्स, तो आप किसी भी तरह की क्वेरी होती है तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, आप अपडेटेड रहें और कमेंट के माध्यम से किसी भी तरह की जो क्वेरी है उसे पूछ सकते हैं। उसके बाद हम धीरे धीरे करके आपको जो है और सारे डिटेल लाते रहेंगे। जो नई सीटों का जो बंटवारा किस तरह से किया गया है, नए सीट कितने कौन से सब्जेक्ट में जोड़े गए हैं, साथ ही साथ अन्य चीज़ें भी जो हैं वो पीएचडी से संबंधित आपको लाते रहेंगे। और एग्ज़ाम की जो सूचना है वो भी जल्द दी जाएगी कि कब एग्ज़ाम की जो तिथि है वो प्रकाशित होती है। Thank you friends.